इरादे हूँ पक्खे तो रासा ना मोड़ना, मुश्किले आएं तो सपने मत तोड़ना, हर कदम पर मिलेंगी रुकावटें आपको, कुछ भी हो बस हिम्मत मत छोड़ना. नमस्कार, मैं हूँ स्वामिया टंडर, News 18 मद्रदेश, Celebrity Talk Show होस्तों की उड़ान में आपका बहुत-बहुत स्वागत है. आज हमारे साथ मौझूद हैं, लाला राम स्वरूप, रामचंद्र एंड संस के मार्केटिंग हैड, Mr. शाम जाजी. Mr. जा, आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे शोपर. शाम जाजी, घंड़ाजी. घंड़ाज. सबसे पहले तो मैं आपसे यही सवाल करूँगी, कि 1936 से आपका ये पंचांग प्रकाशित होता आ रहा है. क्या आप इस सफर के बारे में हमें कुछ बताएंगे, इसका महत्व क्या है और ये कब से क्यूँ प्रकाशित हो रहा है? श्रम जाजी, इसके पीछे लाला राम सुरूप एंसंस एक संस्ता की स्थापना 1936 में हुई थी, जो श्री रामशंगर अग्रवाल जुने करी थी, उनके पिता जी की स्मुर्टी में हुए उनका उदेश ये था कि उनके पिता जी की स्मुर्टी अमर रहे। उसके लिए उन्होंने उसके पीछे उनका उद्देश है था कि एक पंचांग बना जाए ताकि वो हर व्रकाश आज पिछले करीब करीब सत्तर असी साल से बनता हुआ आ रहा है और आज भी वो नाम अमर है कुल बहुति है उनका उद्देश रे था कि पंचांग बनेगा और उनके पिता-जेग इसमेति हमेशा तजा रहेगी मैं आज से यह भी पूश्ना चाहूंगे कि पंचांग का महत्व क्या है हमारे जीवन में पंचांग का महत्व हो देखिए, हम सब सनातने हिंदु लोग हैं, हमारे जीवन में रोज नही नहीं तिथियान, नहीं त्यहार, एक कम, ग्यारस, बारस, हर चीजें अलग-अलग आती हैं, माता हैं, भावियें, भावियां हैं, और भोवें हैं, बेटियां हैं, सभी के लिए ये कुछ न कुछ चीजें वरतों का, त्यहारों का बहुत महत्व होता है, उस वरतों और त्यहारों में समय का भी बहुत महत्व होता है, जी चंदरोदे कब है तो कब त्यहार है, इसकी सटीव जानकाई एक दिवाल में लगे, एक पंचांग की रूप में प्रिजन करने से उनके लिए बहुत सहुलीद भरा हो जाता है नहीं तो पुराने समय में एक पुस्ति का आतिती जिसको रिफर करना पड़ता था या पंडिक जिसे बात करके हमको सब चीजों का तथे मालूम करने पड़ते थे उसी अनुसार हम आगया पड़ते थे इन सब चीजों का सरवली क करना एक छोटे पंचाग में रूप में हो गया है और घर घर में इसकी जगे अच्छी बन गया है और हर व्यक्ति के लिए बहुत आसान हो गया है कि कोई भी चीज मुझे रिफर करना है तो मुझे लाला राम सुरूप आर्शी अन संस पंचांग से मिलेगी जैसे कि आपने कहा कि हर चीज का महत्व वक्त से जुड़ा होता है तो ग्रहूं के की जो पोजिशन है उसके चेंज होने से तिथियां वक्त और जो त्यवहार हैं उनकी डेट्स बदल जाती हैं तो ये हर साल बदलती हैं तो ये आप कैसे निर्धारट करते हैं क्या आपके पर्षों से ये डेटा उनसे बनवा रहे हैं और काफी सटीग डेटा है 99 % उनकी मारना चीजें बहुत रिवस्थित सी रहती हैं और दिथियों में भी त्यारों में भी हीवा महरत हैं गरह प्रवेष के लिए मवरत हैं, मुंदन के लिए मवरत हैं, राशी फल है, प्यापारिक राशी फल है, बहुत सारी चीजों में इनकी भविश्य वानी अभी देते हैं, अच्छा, अच्छा, उसमें कई ऐसे उधान आपको दे सकता हूँ कि जो उनकी भविश्य वाना सटी करें, अभी अगर पिछ पिष्य वाना की ती उसमें अपने बिहार में और महाराष्ट में राजनी की उथल पतल हो सकती है, बिटिश की महारानी का स्वास्त में कुछ उताचड़ा हो सकता है, आपने समझा हूँ को उनकी सोरगवास हो गया, ऐसे कई भविश्य वारियां जो सती रही हैं, तो उनके उपर लोगों का विश्वास बहुत सही हो गया है, अर हर साल हम जो उनकी मुलिश्यवारियां सही होती हैं, वह हम अगली साल के पंचान में उसके प्रिजन करते हैं, ताकि लोगों को, हमारे क्राहगों को इस चीज़ का अंदाज रहे. जी जैसे कि आपने कहा है कि ये पंचान बहुत प्रचलित है और हर साल आप इसे प्रकाशित करते हैं क्योंकि हर साल तिथियां बदल जाती हैं तो किन बारीकियों का आप ध्यान रखते हैं प्रकाशन करने से पहरे बारियों में तो मुख्य जो चीज है वो तिथी है तिथी और समय सबसे इंपॉर्णन वही है जो जानकरी जो इंफर्मेशन जो हम देते हैं वो इडास टू भी हंड़ेट पर्फेक्टी जी उसी के भरोसे पे हमारी यह पंचांग आज इतना वर्सों से भराबर चल रहा है औ और कहीं ने कहीं इसकी सेल में उसके वजार में इसमें डिमांड बढ़ती जा रही है समय के साथ सब्सक्राइब काफी बदल जुका है पर उन्तु अभी भी इसमें कोई ऐसा बहुत ज़़ा हमको परिशानी नहीं आए कि हमारी सेल डाउन होई हो या मार्केट में डिमांड जैसे कि आपने कहा कि लोगों को बहुत विश्वास है और पंडित जी पंचांग बनाते हैं उनकी भविश्य वानी अक्सर सही होती है 99% सटीक होती है तो लोगों को आपके पंचांग पे भरोसा है लेकिन एक और आपने एक बात कहीं कि बदलाव जो आ रहा है वक्त बदल रहा है लोग बदल रहे हैं तो वक्त के साथ सभी को बदलना पड़ता है तो आपके पंचांग में क्या बदलावाया है पंचांग में अगर उसके भौतिक रूप की बात की जाए तो पिछले कई वर्षों में उसके जो प्रॉडक्शन में उसके मुद्धर में हमने बहुत परिवतन किया है उसके लेयाउट में हमने बहुत परिवतन किया है लोगों के जो सजेशन हमारे पास मेल से आते हैं चित्थियों से आते हैं उस अमिसार हम काफी चीजों को परिवर्चित करते हैं कई छोटी-छोटी डिमांद आती है कि हमें कुछ लिखने की एक कॉलम यह तो उनसी चीजों को ध्यान रखे ही हम उसको प्रेजंट करते हैं और चोटी-चोटी बातों का ध्यान रखते हैं और उसके लेयाउट में जिसे सबसे पहले शुरुआ थे उसकी एक सिंगल कलर बुलना है तो ब्लैक एंवाइट छपता था था फिर दो रंगों में उसका उत् बढ़ गया उसका जै मैं यह भी जानना चाहते हूं कि लोगों को यह कैसे पता लगेगा कि जो पंचांग वो खरीद रहे हैं बाजार से वो सही पंचांग है क्या इसकी कोई पहचान होती है हमारे पंचांग में हमने दो पहचान को ज्यादा हम उसको जोड़ देते हैं जै कि आप 72-444 वाला पंचांग असली पंचांगी खरीदिये, वो अलग-अलग माध्यमों से उनको हम बताते हैं, और दूसरा हमारे पंचांग में सबसे उपर एक 3D का लोगो लगा रहता है, उसमें हम लिखते हैं कि ये जो लोगो लगा है, ये सही पंचांगे असली तो ये चो आपने नमबर बताया, ये क्या copyright नमबर है? कई माध्यमों से करते हैं, कभी-कभी हम रेएडियो के करते हैं, कभी TV के माध्यमों से करते हैं, लोगों में अवेरनिस क्रिया टे这么. एक बात मैं आप से और पूछना चाहूंगी कि अकसर जो हैं लोग पंचल जी के पास जाते हैं और भवश्रवानी कराते हैं अپने पत्री दिखाते हैं लेकिन बहुत मुश्किल हो जाता है यह समझना कि जिनके पास वो जा रहे हैं, क्या उनके पास इतना ज्यान है या नहीं है तो मैं है चाहते हूं कि आप हमारी दरश्कों को बताएं कि किस तरह से पत्री का या भवश्यवानी का इस्तमाल होना चाहिए और किनकिन चीजों से हमें बचना चाहिए देखिए हम जब भी किसी विवा मौरत के लिए या विवा के लिए या कोई ग्रह मौरत के लिए पंडिक से बात करते हैं तो हम जाते हैं तो कहीं ने कई पंडिक जिप पे हम में विश्वास है सब सब पहली चीज विश्वास है हम तभी जाते हैं पंचांग भी एक विश्व से लोगों का पंचांग में जो जानकरी दियों बहुत सठीक है और उस पर 100% लोग उस पर विश्वास करते हैं और आगे बढ़ते हैं मतलब आपको अगर विवा करना है तो आप महरुत देख सकते हैं सीजन में कौन सी कौन सी देट में विवार का तारीख है उपलब्द हैं क करना है तो उसके लिए उसमें आपको बहुत ज्यादा पंडित जी से रिफर करने के आवशक तभी नहीं पड़ेगी आपके अपने जो पंडित जी हो तो इसे और अगर करते हैं तो जो बात वो बलेंगे उसको तो आपको स्विकार करना ही है विश्वा सबसे बढ़ी जो जोड़ना चाहूंगी कि जरूर पत्री का और पंचांग का इस्तमाल करें लेकिन कर्म भी करते रहें बहुत ज्यादा ये ना सोचें कि जो है बस वही है और हमें कुछ नहीं करना है तो शाम जा जी बहुत अच्छा लगा आपसे बातचीत करके और आज आपने बहुत स हमने आपसे जाना आपने इस शेत्र में बहुत योगदान दिया है और आज हमारे जो मंच है न्यूज एटीन, मद्र पदेश, सेलेविटी टॉक शो होसलों की उरान में हम आपको सम्मानित करना चाहते हैं और आपके इस योगदान को सरहाना चाहते हैं जी सबसे जरूरी मुझकराते रहिए